हेलो फ्रेंड्स, जीएसटी लागू लागू हुए आज सत्रह दिन हो गए हैं। जितना नॉलेज लेना था अपन ने ले लिया। अब नॉलेज की बारी नहीं है, अब उसको इम्प्लीमेंट करने की बारी है, उसको डिसीजन लेने की बारी है। तो अब जो भी काम करेंगे वो फ्रूटफुल फाइनली उसको डिसाइड करेंगे, वो टाइम आ गए हैं। अभी एक मेन कंफ्यूजन अभी भी है मार्केट के अंदर कि COMPOSITION SCHEME लें अथवा REGULAR SCHEME में रजिस्ट्रेशन करवाएं। ये एक बहुत बड़ा कंफ्यूजन है। बिजनेसमैन, जो छोटे बिजनेसमैन है वो अभी भी डिसाइड नहीं कर पा रहे हैं कि उनको REGULAR SCHEME में जाना चाहिए या COMPOSITION SCHEME में जाना चाहिए। तो उनका कंफ्यूजन दूर करने के लिए मैंने ये वीडियो तैयार किया है। तो इसमें मैं आपको बताता हूँ कि आप अगर COMPOSITION SCHEME में जाते हैं तो आपको कैसे अट्ठासी हज़ार पाँच सौ रुपये का लॉस होता है। इसको एक केस स्टडी के थ्रू मैं आपको पूरी कैलकुलेशन इसमें समझाता हूँ। उसके बाद आपको डिसाइड करना है कि आप REGULAR SCHEME में जाना चाहिए आपको अथवा COMPOSITION SCHEME में जाना चाहिए। सपोज मैं एक एग्जाम्पल ले, लेता हूँ कि आप कोई मशीन सेल कर रहे हैं। मैं एक सिंगल आइटम से लेता हूँ, उस सिंगल आइटम को नो प्रॉफिट नो लॉस पर सेल करते हैं, यानी आपने सौ रुपये में वो आइटम परचेज किया और सौ रुपये में ही आपने बेच दिया। तो उस कंडीशन में अगर आप REGULAR SCHEME में होंगे तो आपको कितने का लॉस हुआ, अगर आप COMPOSITION SCHEME में जाते हैं तो आपको कितना एडिशनल लॉस होता है। उन दोनों सिचुएशन का कंपैरिजन करेंगे। कंपैरिजन करने के बाद आप इंडिविजुअली अपने बिजनेस के अकॉर्डिंगली इस चीज़ को डिसाइड करिए कि आपको COMPOSITION SCHEME में जाना चाहिए अथवा REGULAR SCHEME में जाना चाहिए। अभी स्क्रीन पर आप देख रहे हैं कि मैंने एक आइटम है वो लिया, जैसे ड्रिल मशीन है। सपोज ड्रिल मशीन मैंने परचेज करी है, कोई मिस्टर ए है उससे मैंने ये आइटम परचेज किया है। अगर मैं REGULAR SCHEME में हूँ रजिस्टर्ड, REGULAR SCHEME के अंदर मेरा रजिस्ट्रेशन करवाता हूँ, मैं इसको कंटिन्यू रखता हूँ REGULAR SCHEME में। मैंने ए से माल परचेज किया, क्या परचेज किया? Drill machine. ये उसका ए ने जो मेरे को इनवॉइस दिया उसका मैंने जो अपने से रिलेटेड पार्ट है उसका मैंने यहाँ पर कैलकुलेशन दिखाई है। ड्रिल मशीन मैंने परचेज करी है एक क्वांटिटी एक हज़ार रुपये पर क्वांटिटी के हिसाब से मैंने उसको पेमेंट किया, एक हज़ार रुपये का पेमेंट हुआ। उसने बिल के अंदर 18% जीएसटी लगाया। इसके दो पार्ट करेंगे, सी G S T, S G S T, वो सेपरेट इश्यू है। 18% का आइटम है, एक सौ अस्सी रुपये इसके ऊपर जीएसटी का पेमेंट किया। उसने बिल दिया अपने को ग्यारह सौ अस्सी रुपये का एक सिंगल आइटम के लिए। तो ग्यारह सौ अस्सी रुपये के अंदर वो माल परचेज किया। अब सेम आइटम है, सपोज बी को हम सेल करते हैं, बी अपना बायर है, उसको हम ये same drill machine without profit without loss को सेल करते हैं, तो क्या सिचुएशन आएगी?
हम सेल का इनवॉइस तैयार करेंगे, उस इनवॉइस में क्या लिखेंगे, ड्रिल मशीन एक आइटम हज़ार रुपये की परचेज की, वन थाउजेंड के अंदर ही सेल कर रहे हैं, टोटल कितनी अमाउंट हुई वन थाउजेंड। इसके ऊपर जीएसटी हम भी चार्ज करेंगे, क्यों हम भी रजिस्टर्ड हैं और जहाँ से माल परचेज किया वो पार्टी भी रजिस्टर्ड है, तो एक सौ अस्सी रुपये हमने इनवॉइस इसके ऊपर जीएसटी लगाया, तो टोटल कितने का बिल हुआ, ग्यारह सौ अस्सी रुपये का। हमने ये सेल का इनवॉइस काटा है और ऊपर ये परचेज का इनवॉइस है। परचेज हमने इंक्लूडिंग टैक्स ग्यारह सौ अस्सी रुपये में किया और बी को हमने ये माल बेच दिया, जो रजिस्टर्ड डीलर है उसको ग्यारह सौ अस्सी में सेल कर दिया। अब अपनी पॉकेट से आउटपुट कितना कितना आउट गया, कितना कैश चला गया अपनी पॉकेट से, वो मैं बताता हूँ आपको। Cash paid to A, A से माल परचेज किया हमने तो उसको कितना पेमेंट किया, ग्यारह सौ अस्सी रुपये। तो ग्यारह सौ अस्सी रुपये का पेमेंट हमने ए को किया है। अब कैश डिपॉजिट कितना होगा अपना, जो गवर्नमेंट को डिपॉजिट होगा जीएसटी के अगेंस्ट में, वो देखिए। इनपुट टैक्स कितना हुआ, जब ए से माल परचेज किया तो उस टाइम एक सौ अस्सी रुपये हमने ए को टैक्स का पेमेंट कर दिया, एक सौ अस्सी रुपये ले लिया। जब बी को माल बेचा तो कितना अपना आउटपुट टैक्स कितना हुआ, बी से कलेक्ट किया आपने वन एट्टी, तो जो डिफरेंस का पैसा है वो हम गवर्नमेंट के पास डिपॉजिट करते हैं। तो अपनी पॉकेट से टैक्स के अकाउंट में कितना डिपॉजिट किया गवर्नमेंट को, तो ये जीरो अमाउंट। तो टोटल एक मशीन परचेज करके REGULAR SCHEME में किसी को अगर हम सेल करते हैं विदाउट प्रॉफिट और लॉस, तो कितना अपना आउटपुट कितना हुआ, कैश का आउट कितना हुआ अपनी पॉकेट से, टोटल ग्यारह सौ अस्सी रुपये। हमने कोई टैक्स डिपॉजिट नहीं किया है। तो ये हमने एक रे-, रेगुलर रजिस्ट्रेशन की कंडीशन में, अगर रेगुलर रजिस्ट्रेशन में करवाते हैं अपना रजिस्ट्रेशन, रेगुलर की स्कीम ऑप्ट करते हैं, तो ये सिचुएशन आएगी। अब एक COMPOSITION SCHEME अगर अपन ऑप्ट कर लेते हैं और ये सेम ट्रांजैक्शन उस COMPOSITION SCHEME में करते हैं तो हमारी क्या सिचुएशन आएगी वो मैं आपको बताता हूँ। अब हमने सेम आइटम COMPOSITION SCHEME में रजिस्ट्रेशन करवाने के बाद इसको परचेज और सेल करते हैं तो हमारी क्या सिचुएशन होती है। हमने सेम वही आइटम ए से परचेज किया, ए रजिस्टर्ड डीलर है, ड्रिल मशीन परचेज की, एक क्वांटिटी एक हज़ार रुपये के अंदर हज़ार रुपये पे किया, वो रजिस्टर्ड पार्टी है, हम भी रजिस्टर्ड पार्टी है कंपोजिशन के अंदर, हमने एक सौ अस्सी रुपये उसको टैक्स के दे दिए जीएसटी के, टोटल ग्यारह सौ अस्सी रुपये हो गए। अब सेल करेंगे इसको, तो सेल करेंगे तो हम टैक्स इनवॉइस इश्यू नहीं करेंगे बी को, हम करेंगे bill of supply. Bill of supply जब इश्यू करेंगे तो क्या करेंगे उसके अंदर, ड्रिल मशीन कितनी, अपनी कॉस्टिंग कितनी आई, ग्यारह सौ अस्सी रुपये। तो ग्यारह सौ से अस्सी से तो हम सेल करेंगे नहीं इसको, क्यों ग्यारह सौ अस्सी रुपये हमने पेमेंट कर दिया ए को, तो ग्यारह सौ अस्सी रुपये कम से कम इतनी अमाउंट हमें लेनी पड़ेगी। नो प्रॉफिट नो लॉस, यानी इतनी तो कॉस्टिंग आई है हमारी। तो एक मशीन हमने ग्यारह सौ अस्सी रुपये यानी इंक्लूडिंग टैक्स हमने ग्यारह सौ अस्सी में उससे परचेज करी है। तो इसको नो प्रॉफिट नो लॉस में अगर सेल करते हैं तो ग्यारह सौ अस्सी अपने को लेना पड़ेगा। अगर यहाँ पर हज़ार रुपये ले लिए तो वो अपने को एक सौ अस्सी रुपये का तो यही लॉस हो गया। तो ग्यारह सौ अस्सी रुपये इसकी कॉस्टिंग पड़ी, उस कॉस्ट के ऊपर सेल कर रहे हैं ग्यारह सौ अस्सी रुपये। COMPOSITION SCHEME में आपको एक परसेंट आपको डिपॉजिट करना ही पड़ेगा, क्यों COMPOSITION SCHEME में ये है कि जितना आपका टर्नओवर है उसका वन परसेंट आप डिपॉजिट कर दीजिए। वो डिपेंड करता है कि आप कौन से ट्रेड में हैं, वो एक अलग स्कीम है, वो अलग वीडियो में मैंने मेंशन कर रखा है। लेकिन हम ये मानकर चलते हैं कि आप COMPOSITION SCHEME में एक परसेंट वाली कैटेगरी के अंदर आते हैं। तो ग्यारह सौ अस्सी रुपये का एक परसेंट कितना डिपॉजिट करेंगे आप गवर्नमेंट को, ग्यारह सौ अस्सी रुपये। इसको सेपरेट आपको मैं बिल में वैसे मेंशन करने की ज़रूरत नहीं है, बिल है वो तो आप सिर्फ ग्यारह सौ अस्सी रुपये का ही इशू करेंगे, बिल ऑफ सप्लाई जो इशू करेंगे वो ग्यारह सौ अस्सी का करेंगे, जो पार्टी को जो आगे जिसको बी को जो करेंगे वो सिर्फ ग्यारह सौ अस्सी को का करेंगे। यहाँ सिर्फ मैंने आपको कैलकुलेशन दिखाई है कि ग्यारह सौ ग्यारह रुपये अस्सी पैसे इसके अकाउंट में आपको डिपॉजिट करने पड़ेंगे इस सेल की वजह से, क्यों एक परसेंट COMPOSITION SCHEME में से आप बिलोंग करते हैं। अब देखिए आपकी पॉकेट से कितना पैसा गया, कैश पे टू ए, जब माल परचेज किया आपने, जो ड्रिल मशीन ए से परचेज करी तो कितने पैसे दिए उसको, ग्यारह सौ अस्सी रुपये, ये ग्यारह सौ अस्सी रुपये ले लिए। फिर गवर्नमेंट के पास कितने पैसे डिपॉजिट करेंगे आप, एक परसेंट तो आपको डिपॉजिट करना ही पड़ेगा, क्योंकि स्कीम की एक कंडीशन है कि आप जितनी भी सेल करते हैं, जितना टर्नओवर करते हैं, उसका एक परसेंट आप डिपॉजिट करिए और निश्चिंत रहिए। तो आपने ग्यारह सौ रुपये अस्सी पैसे, जो ये आप कैलकुलेशन यहाँ जो दिखाई है वो ग्यारह रुपये अस्सी पैसे आपको यहाँ डिपॉजिट करना पड़ेगा। तो आपकी पॉकेट से टोटल कैश कितना चला गया, ग्यारह सौ अस्सी आपने ए को दे दिया परचेजर को, और एक ग्यारह रुपये अस्सी पैसे आपने गवर्नमेंट को दे दिया। इसमें आपको इनपुट टैक्स नहीं मिलेगा। जो REGULAR SCHEME में मैं आपको दिखाता हूँ, जो यहाँ पर एक सौ अस्सी रुपये आपने ए को दिए, आपने आउटपुट है उसमें से एडजस्ट करके आपने यहाँ पर जीरो डिपॉजिट किया, लेकिन COMPOSITION SCHEME में आपको यहाँ पर ग्यारह रुपये अस्सी पैसे डिपॉजिट करना पड़ेगा गवर्नमेंट को।
आप इस एक सौ अस्सी रुपये का कंपनसेशन नहीं ले सकता, इसको एडजस्ट नहीं कर सकते आप, इनपुट आउटपुट के अंदर इसका एडजस्टमेंट नहीं हो सकता, वो पॉसिबल नहीं है। ये आपको ग्यारह रुपये अस्सी पैसे आपको डिपॉजिट करना पड़ेगा। तो आपकी पॉकेट से एक्चुअल कैश कितना गया, cash out from your pocket ग्यारह सौ इक्यानवे रुपये अस्सी पैसे। और अगर आप REGULAR SCHEME में होते हैं तो कितने पैसे गए, ग्यारह सौ अस्सी रुपये गए। और COMPOSITION SCHEME में आते ही आपको कितने पेमेंट करने पड़ी, ग्यारह ग्यारह सौ इक्यानवे रुपये अस्सी पैसे। और दोनों ही सिचुएशन में आपने एक हज़ार रुपये का आइटम परचेज किया है, एक हज़ार में आपने सेल कर दिया, तो आपकी जो सेल प्राइस है उसमें यह डिफरेंस आ गया। अब देखिए आपको लॉस कितना हुआ, परसेंटेज के अंदर अगर कैलकुलेट करते हैं अपन, तो आप अगर REGULAR SCHEME में, आप COMPOSITION SCHEME में होते हैं तो आपकी पॉकेट से जाते हैं ग्यारह सौ इक्यानवे रुपये। एक आइटम खरीद कर आप सेल करते हैं नो प्रॉफिट नो लॉस पर, तो ग्यारह सौ इक्यानवे रुपये आपकी पॉकेट से चले गए। और अगर cash out of regular scheme में अगर आप होते हैं तो आपकी पॉकेट से कितने पैसे गए, ग्यारह सौ अस्सी रुपये। तो कितना एडिशनल आपकी पॉकेट से चला गया जो COMPOSITION SCHEME की वजह से आपके पॉकेट से गए हैं, वो गए हैं ग्यारह सौ इक्यानवे अस्सी माइनस ग्यारह सौ अस्सी, यानी ग्यारह रुपये अस्सी पैसे आपकी पॉकेट से एडिशनल चला गया। कितना परसेंट हुआ, ग्यारह पॉइंट अस्सी डिवाइडेड वन थाउजेंड, वन थाउजेंड उसकी प्राइस थी प्रोडक्ट की, मल्टीप्लाइड बाई हंड्रेड, एक पॉइंट अट्ठारह परसेंट आपको एडिशनल पेमेंट करना पड़ा due to adoption of composition scheme. आपने COMPOSITION SCHEME को अडॉप्ट किया है तो आपको एक पॉइंट अट्ठारह परसेंट एडिशनल पे करना पड़ा। आपको सपोज सेवेंटी फाइव लाख की गवर्नमेंट ने स्कीम दे रखी है कि सेवेंटी फाइव लाख तक आपका अगर टर्नओवर है तो आप इसको COMPOSITION SCHEME को अडॉप्ट करते हैं। मैं ये मानकर चलता हूँ कि आप सेवेंटी फाइव लाख का सेल करेंगे इसके अंदर, तो सेवेंटी फाइव लाख के अंदर एक पॉइंट अट्ठारह परसेंट से आपको अट्ठासी हज़ार पाँच सौ रुपये अलग से पे करना पड़ेगा REGULAR SCHEME की कंपैरिजन में। सिर्फ इस वजह से आपके ऊपर एडिशनल ये बर्डन आ रहा है अट्ठासी हज़ार पाँच सौ का कि आपने COMPOSITION SCHEME अडॉप्ट करी है। एक डीलर जो REGULAR SCHEME ले रखी है, किसी ने ले रखी है, वो नो प्रॉफिट नो लॉस के अंदर अगर मान लो वो माल बेचता है, वो एक लाख रुपए का बेचता है, यानी टोटल आप पचहत्तर लाख रुपए का वो माल बेचेगा, तो आप उसी माल को पचहत्तर लाख अट्ठासी हज़ार पाँच सौ रुपये में बेचेंगे, तब आपको नो प्रॉफिट नो लॉस हुआ, लेकिन आपको इसमें अट्ठासी हज़ार पाँच सौ रुपये का लॉस हुआ। टोटल पचहत्तर लाख के ऊपर अगर इसकी कैलकुलेशन करते हैं जो लॉस की, तो अट्ठासी हज़ार पाँच सौ रुपये आती है। तो ये बिजनेस टू बिजनेस डिपेंड करता है कि ये लॉस कितना है। सपोज आपको पचास लाख रुपए का टर्नओवर है तो पचास लाख मल्टीप्लाइड बाई 1.18% ये आपको लॉस होगा। तो आप किस कैटेगरी में डिपेंड करेगा, आपके कस्टमर कौन है। सपोज आपके कस्टमर कस्टमर अल्टीमेट कंज्यूमर है, तो उस स्थिति में कुछ फैक्टर डिपेंड करेंगे कि आपकी उसमें रनिंग कॉस्ट कितनी है। रनिंग इन द सेंस कि जो जीएसटी की कंप्लायंस पूरी करने के लिए आपकी कितनी कॉस्टिंग पड़ रही है, वो आप कैलकुलेट करके डिसाइड करेंगे कि आपको कंपोजिशन में जाना चाहिए अथवा REGULAR SCHEME में जाना चाहिए। अगर आपका ट्रेडर, आपका जिसको आप माल बेच रहे हैं, जो आपका कस्टमर है, वो अगर ट्रेडर है, ट्रेडर मीन्स कि वो आगे फर्दर किसी को सेल करते हैं, तो वो किसी भी कंडीशन में आपके लिए सूटेबल नहीं है COMPOSITION SCHEME. ये मेरी ओपिनियन है, कैलकुलेशन आपके सामने है। तो ये मैंने पूरी केस एक एग्जाम्पल लेकर पूरा एक केस स्टडी के थ्रू मैंने आपको बता दिया कि आप COMPOSITION SCHEME में जाते हैं तो आपको कितना एडिशनल पेमेंट करना पड़ेगा और REGULAR SCHEME में जाते हैं तो आपकी क्या कैलकुलेशन होगी। तो इस पूरी कैलकुलेशन को समझिए, आप अपने टैक्स कंसल्टेंट हैं उनसे कंसल्ट करिए कि आपको REGULAR SCHEME में जाना चाहिए या COMPOSITION SCHEME में। स्टिल आपको अगर किसी प्रकार का कन्फ्यूजन है तो आप कमेंट बॉक्स में डालिए, आप अपना ईमेल आईडी डालिए, सारे फैक्ट्स आप मेरे को लिखिए, मैं आपको इंडिविजुअली भी हेल्प कर दूंगा कि आपको कंपैरिजन एक स्टडी में आपको बता दूंगा, मेल पे डाल दूंगा कि आपको कौन सी स्कीम लेते हैं तो कितना पैसा आपको पेमेंट एडिशनल करना पड़ेगा या आपको प्रॉफिट होगा या लॉस होगा, वो पूरी कैलकुलेशन मैं आपके सामने रख दूंगा। तो आप किसी भी प्रकार का कन्फ्यूजन आप मेल करिए, मैं उसका रिप्लाई अवश्य करूंगा। क्यों अब आपको COMPOSITION SCHEME लेनी है तो आपको इमीडिएट अब ऑप्ट करना पड़ेगा कि मेरे को COMPOSITION SCHEME में जाना है। I think उसकी लास्ट डेट अभी 21 तारीख है, तो 21 तारीख से वो डिसाइड होगा। 21 तारीख से पहले पहले आपको डिसाइड करना है कि COMPOSITION SCHEME में जाना है आपको अथवा नहीं। तो अब आपको एक्शन लेना है, अब सिर्फ आपको ज्ञान नहीं लेना। आप नींद से जागिए, समझ लीजिए जीएसटी एप्लीकेबल है, उसी के अकॉर्डिंगली अपने को चलना है और कोई ऑप्शन नहीं है। तो डिसाइड करिए COMPOSITION SCHEME में जाना अथवा REGULAR SCHEME में, और अपने बिजनेस को कंटिन्यू करिए।
आपको अगर मेरा वीडियो पसंद आता है तो आप प्लीज़ शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। अगर किसी प्रकार का कन्फ्यूजन है तो आप कमेंट्स बॉक्स में डालिए, मैं उसका रिप्लाई करूंगा। Thanks a lot, thanks for watching my channel.